अकेला हमको छोड़ के, हमारे दिल को तोड़ के, कहाँ चले कहाँ चले। दोस्तों नमस्कार, सलाम, आदाब। मैं SHAHIDJAIPURI आज आपको फिल्म Mughal E azam के एक ख़ास गाने के बारे में बताना चाहता हूँ, जिसकी जानकारी बहुत कम लोगों को है, जो कि rafi sahab ने गाया था, लेकिन उसको फिल्म से हटा दिया गया। वैसे तो फिल्म के लिए 20 गाने रिकॉर्ड किए गए थे, लेकिन 8 गाने इस फिल्म से हटा दिए गए। लेकिन इस फिल्म में rafi sahab ने सिर्फ 2 गाने रिकॉर्ड करवाए थे। पहला गाना जो आप फिल्म में कई बार सुन चुके होंगे, ए मोहब्बत जिंदाबाद। लेकिन इसके अलावा फिल्म में एक गाना और था और उस गाने के बोल थे, अकेला हमको छोड़ के, हमारे दिल को तोड़ के, कहाँ चले कहाँ चले। इस गाने के साथ कुछ अजीब किस्सा हुआ। ये गाना फिल्म के आखिर में जब अनारकली को सलीम से दूर किया जाता है, तब ये गाना शहज़ादा सलीम यानी दिलीप कुमार साहब पर फिल्माया जाना था। गाने की पूरी तैयारी कर ली गई थी, लेकिन K. Assif को ये कुछ अजीब लगा कि एक शहज़ादा गाना गाएगा। तब K. Assif ने अपना पूरा सीन दोबारा से लिखवाया और उस गाने की जगह दूसरा गाना लिया गया, जिसे लताबाई ने गाया और गाने के बोल थे, खुदा निगहबान हो तुम्हारा, उठो हमारा सलाम ले लो। K. Assif साहब ने फिल्म की डिमांड के हिसाब से ये गाना हटा दिया और इसी वजह से rafi sahab के करोड़ों फ़ैन एक बेहतरीन गाने को सुनने से, देखने से महरूम रह गए। काश ये गाना सुन पाते, काश इस गाने को हम देख पाते, काश ये गाना दस्तयाब होता तो कितना अच्छा होता।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.